बृजमोहन श्रीवास्तव जी, शरद पवार जी ने आज कहा है कि ये महाराष्ट्र सरकार की बात नहीं है, ये बी एम सी की कार्रवाई है।
जी।
तो फिर समझाइए कि आखिर Samna में उखाड़ दिया क्यों लिखा था? क्या सीधे सीधे Shiv sena इसे क्लेम नहीं कर रही थी? क्या Shiv sena के ही मुखिया इस वक्त मुख्यमंत्री नहीं है महाराष्ट्र के? किसकी आंखों में धूल झोंक रहे हैं सर?
अंजना जी, Samna सरकार नहीं है और इसके लिए आपको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। जब देवेंद्र फडणवीस की सरकार थी उस समय शत्रुघ्न सिन्हा का मकान तोड़ा, प्रियंका चोपड़ा का मकान तोड़ा, शाहरुख खान का मकान तोड़ा, अरशद वारसी का मकान तोड़ा, मीका का मकान तोड़ा, इरफान खान का मकान तोड़ा।
हम्म हम्म
आप मुझे बताइए, उस समय हर बार देवेंद्र फडणवीस ने ये स्टेटमेंट दिया कि ये सरकार का मामला नहीं है, ये बी एम सी का मामला है।
कितने दिन का नोटिस दिया था?
मेरी बात सुन लें आप पहले, एक मिनट, एक मिनट पहले आप मेरी बात सुन लें, आप पहले मेरी बात सुन लें।
कितने दिन का नोटिस दिया था? कितने दिन का नोटिस दिया था? चौबीस घंटे के नोटिस पर तोड़ा था। अगर एक भी मकान तो बता दीजिए, मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
अभी आपका प्रश्न क्या था? अभी नहीं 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 कंगना, नहीं नहीं अंजना जी, आपका प्रश्न अभी ये था कि ये सरकार का मामला है या नहीं, उसको सुनिए आप पहले। मैं ये कह रहा हूं कि सरकार का मामला ना उस दिन था ना आज है, और अगर उस अगर आज सरकार का मामला है तो उस दिन देवेंद्र फडणवीस क्या कर रहे थे? क्यों नहीं उन्होंने अपने महाराष्ट्र सरकार की तरफ से कोई उन, उन अधिकारियों के खिलाफ कोई जांच का आयोग जांच आयोग बनाते, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करते? एक भी अधिकारी के खिलाफ देवेंद्र फडणवीस की सरकार ने किसी भी प्रकार की कोई कानूनन कार्रवाई नहीं की। आज अगर ये इस बात को कहते हैं, ये इनका दोगला चरित्र है, इनको सच्चाई के साथ सामने आना चाहिए।
सोनल, सोनल आप क्या जवाब देंगी?
गलत बात बोल रहे हैं ये। ये मैं फिर कहता
सोनल आप क्या
ये
हूं, ये
जवाब देंगी?
बिल्कुल
बी एम सी बी एम सी और
वो कह रहे हैं तहत कार्रवाई के तहत हुई
बिल्कुल गलत बोल रहे हैं ये, ऐसा
सरकार दो अलग अलग चीजें हैं।
है, अनेकों की कार्रवाई हुई है।
बिल्कुल होना नहीं चाहिए।
ठीक है
बी एम सी और सरकार दो अलग अलग चीजें हैं।
सोनल,
हाँ, वो हमको भी पता है कि बी एम सी और सरकार दोनों अलग चीजें हैं, लेकिन जब news में हर जगह दिखाया जा रहा है कि एच सी ने ऑर्डर दिया है कि तीस सितंबर से पहले उनके घर को अगर कोई हाथ नहीं लगा सकता तो कैसे
अरे news का क्या मतलब है? सच्चाई क्या न्यू, news दिखाने से news दिखाने से सच्चाई बदल जाएगी?
नहीं, लेकिन मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि एच सी भी पागल है, आप ये कहना चाह रहे हैं कि हाई कोर्ट भी पागल है।
अगर आज आज news दिखाने लगे कि पाकिस्तान हिंदुस्तान का हिस्सा है, तो क्या पाकिस्तान हिंदुस्तान का हिस्सा हो जाएगा?
अच्छा, तो आप साफ साफ ये कहना चाह रहे हैं कि हाई कोर्ट पागल है। अगर हाई कोर्ट ने ये नोटिस दिया है कि तीस तारीख तक उसके घर को कोई हाथ नहीं लगा सकता, तो हाथ कैसे लगाया फिर?
अरे आप एक बात बताइए, जो संवैधानिक संस्था है आपका उन पर विश्वास नहीं है। एक संवैधानिक संस्था के पास मुद्दा जा चुका है, आप इंतजार करिए ना, बाईस तारीख तक इंतजार करने में क्या परेशानी है?
नहीं, अब तो अब तो बिल्कुल नहीं है विश्वास, अब तो बिल्कुल नहीं है विश्वास। कर रहे थे, हमको लगा था कि सारी चीजें लीगल तरीके से होंगी, लेकिन जिस तरीके से लोग आप लोग कर रहे हैं वो लीगल तरीके से बिल्कुल नहीं कर रहे।
कौन कहता है इलीगल है? किसने कहा? क्या अभी हाईकोर्ट ने कहा इलीगल है? हाईकोर्ट ने कोई आदेश पारित किया? आपके कहने से क्या इलीगल हो जाएगा और आपके कहने से लीगल हो जाएगा?
तो अगर नहीं किया तो अगर नहीं किया तो तोड़ा कैसे? आपके घर का कोई खिलौना थोड़ी था जो फिर तो, जो आपने आकर तोड़ दिया।
ये जवाब ये जवाब मैं आपसे पूछ रहा हूं, देवेंद्र फडणवीस की सरकार में ये लोगों के मकान क्यों तोड़े गए थे? क्या रीजन था? देवेंद्र फडणवीस से पूछिए, बड़े
आप टॉपिक को
जवाब दीजिए सुधांशु
चैनल पे आके
आप आप टॉपिक को
जी।
चैनल पे आके अपनी बात कह रहे हैं, बताएं वो देश को,
आप टॉपिक को डाइवर्ट कर रहे हैं, आप टॉपिक को डाइवर्ट कर रहे हैं।
सुधांशु जी जवाब दीजिए।
हमारी
देश को बताएं देवेंद्र फडणवीस जी।
सुधांशु जी जवाब दीजिए।
देवेंद्र फडणवीस की सरकार की थी तब भी अनेकों ऐसे घर टूटे थे, तब तो किसी को नहीं गुस्सा आया, तब तो आपको नहीं लिखा कि नारी सम्मान के में आहत हो रहा।
किसी के पेट में दर्द नहीं हुआ अंजना जी, किसी के पेट में दर्द नहीं हुआ।
एक सेकंड, अरे जवाब सुनिए ना सर, जवाब तो सुनिए।
हाँ बिल्कुल, ब्रज बृजमोहन जी बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जी जी सॉरी,
आ, कई कार्रवाइयां हुई हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, परंतु दो विषय सिर्फ बता दें। किस कार्रवाई में शाम को दिया गया, सुबेरे तोड़ दिया गया, दस बज के पैंतीस मिनट पे रिजेक्ट किया जाता है बी एम सी के द्वारा उनकी एप्लीकेशन, और वीडियो फुटेज अवेलेबल है कि दस बजे जे सी बी मशीन खड़ी थी, यानी रिजेक्शन बाद में मशीनें वहां डिमोलिशन के लिए पहले। और दूसरा एक कोई उदाहरण बता दीजिए जिसमें रूलिंग पार्टी के मुखपत्र ने लिखा उखाड़ दिया, ये बताइए ना।
मैं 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 बता रहा हूं आपको, मैं
तो फिर ये कैसे आप संवैधानिक कार्रवाई कर सकते हैं? ये तो राजनीतिक कार्रवाई हो गई।
सुधांशु, मैं आप सुधांशु जी,
और दुख की बात जानते हैं क्या बृजमोहन जी, अपने अपने टर्म पे बोलने बेहतर रहेगा।
अब बृजमोहन,
दुख की बात क्या है कि जब से आपकी सरकार आई है आप संवैधानिक और राजनीतिक में मतभेद ही नहीं कर पा रहे। अब बताइए, सुशांत सिंह राजपूत का केस था, अब प्योरली क्रिमिनल केस है, अब सवाल पूछ रही बिहार पुलिस, जवाब दे रहे हैं Shiv sena के प्रवक्ता। अरे मुंबई पुलिस को जवाब देने देते, महाराष्ट्र का गृह मंत्रालय जवाब देता।
क्यों पार्टी बन जाती है हर बात में महाराष्ट्र सरकार?
तो ये समस्या की बात है ना।
बताइए बृजमोहन जी,
अब पालघर का इंसिडेंस होता है,
महाराष्ट्र महाराष्ट्र
बृजमोहन जी महाराष्ट्र
पालघर का इंसिडेंस
सरकार
सरकार क्यों पार्टी
होता है,
पार्टी नहीं बनी।
बन जाती है क्रिमिनल केस में?
पुलिस जवाब नहीं दे रही है, Samna में लिखा जाने
मनीष मल्होत्रा, अब
महाराष्ट्र सर,
लगता है और Shiv sena के प्रवक्ता बोलने लगते हैं।
सुनिए, मनीष मल्होत्रा, एक सेकंड, मनीष मल्होत्रा को सात दिन का नोटिस दिया गया
ये मुझे जवाब दे दीजिए।
मुझे बोलने दीजिए अंजना जी, मैं जवाब दे दूं।
था, सात दिन का नोटिस। नहीं, आप पहले मेरा सवाल सुनिए क्योंकि आप भाग गए थे मेरे सवाल से पिछली बार।
जी
कितने दिन का नोटिस दिया मनीष मल्होत्रा को?
जी
एक साथ दिया है नोटिस, सात दिन का नोटिस दिया, और यहां पर चौबीस घंटे का नोटिस दिया। वकील बाहर खड़ा है, उसके रहते रहते सौ लोग पहुंचे, सौ लोग।
अंजना जी, अंजना जी,
आपको एहसास है अपनी मेहनत की कमाई से जिस पाली हिल इलाके में वहां पर kangana ranaut ने अपना दफ्तर ये बनाया था, उस पर इस तरह से धावा बोलने का क्या मतलब है? किसको नहीं दिखेगा मैलिफाइड इंटेंशन?
अंजना जी, जित
हाई कोर्ट को दिखा।
अंजना जी जितने लोगों के मैंने नाम लिए, क्या
अंजना जी, हमने एक news ये भी पढ़ी है, एक news ये भी
आ रही हूं, एक सेकंड सोनल जी, सोनल जी एक
अंजना
पढ़ी है।
सेकंड रुक जाइए, बृजमोहन जी जवाब दे दें।
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ,
अंजना जी जितने लोगों के मैंने अभी नाम बताए, इन सारे लोगों ने भी मुंबई में आके अपनी मेहनत से ही अपने अपने घरौंदे बनाए थे, जिनको कि बी एम सी ने तोड़ा। और उस समय बी एम सी में मुंबई के अंदर महाराष्ट्र सरकार देवेंद्र फडणवीस की थी, भाजपा की सरकार थी, इनके किसी के पेट में दर्द नहीं हुआ। एक चीज। दूसरा, आपको मालूम है कि उस समय कपिल शर्मा जी ने एक खाली ट्वीट किया था और देश के प्रधानमंत्री को ट्वीट किया था, उसके बाद भी उनका मकान अगले दिन तोड़ा जा चुका था। क्या बात कर रहे हैं आप? ये सुधांशु जी को देखना चाहिए, पर देश को बताएं सच्चाई क्या है। कुछ आज आज हम लोग हम लोग देखिए, मैं एक बात और कह दूं, कंगना जी के साथ जो हुआ है उसकी जांच चल रही है, हाई कोर्ट में वो मामला लंबित है।
मनीष मल्होत्रा पर आपने जवाब ही नहीं दिया सर, भाग गए आप, भाग गए, भाग गए।
हाई कोर्ट के हम लोग पूरे संवैधानिक व्यवस्था पे विश्वास करते हैं, संविधान का आदेश।
ये कहकर आप नहीं बच सकते हैं, ये कहकर आप नहीं बच सकते हैं।
मैलाफाइड इंटेंशन कोर्ट ने पहले ही दिन ही कह दिया है।
हम हम बचना नहीं चाहते। मैं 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 देवेंद्र फडणवीस से पूछ रहा हूं, अभी आपने मुझे देवेंद्र फडणवीस जी को दिखाया ना, मैं देवेंद्र फडणवीस जी से पूछ रहा हूं कि उस समय क्या सो गए थे वो?
आशुतोष जी,
उस समय उनको नहीं मालूम था कि वो सरकार के मुख्यमंत्री है? क्या उनको उस समय नहीं मालूम था कि बी एम सी नाम की एक संस्था उनके अधीनस्थ काम करती है? क्या उनको ये नहीं, अगर वो जानते थे कि वो सरकार का अंग है तो उस समय उन्होंने क्यों नहीं रोका? कपिल शर्मा का मकान कैसे टूट गया? इसका जवाब उनको देना चाहिए।
सुधांशु जी छोटा सा जवाब, फिर मैं अन्य मेहमानों के पास जाऊंगी, छोटा सा जवाब।
अभी आके कुछ भी कहना बहुत आसान है।
जनाब, अगर हमने इस आधार पे तोड़ना शुरू किया होता तो मोदी जी के लिए क्या क्या नहीं बोला गया। अरे उद्धव जी ने बोला था अपनी सभा में कि डंडे से मारेंगे।
अरे उसको छोड़ दीजिए हिमांशु जी, सुधांशु जी, आप पीछे मत जाइए।
बोलिए ना, ये बताइए, लहू पुरुष, सुनिए, यमराज, चाय वाला, चाय बेच, सुनिए, जितने अपशब्दों का प्रयोग अपने अपने टर्म में बोलिए।
दो हज़ार अब आप पचास साल पीछे मत चले जाइएगा कि नेहरू जी ने ये बोला था, इंदिरा गांधी ने ये बोला था। आज की बात करिए, आपके आपके आपका जो नेता है उसने क्या बोला है उसका जवाब दीजिए आप देश को।
बृजमोहन जी, मैं आपके में कोई हस्तक्षेप नहीं कर रहा था।
छोड़ दीजिए पीछे की बातें, आज की बात करिए।
देखिए, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन यहां मत क्रिएट करिए, यहां बवाली एलिमेंट यहां मत क्रिएट करिए, जनता सब देख रही है।
आप हमेशा पीछे चले जाते हैं, हमेशा सौ साल पीछे जाएंगे। आज बात करिए, देवेंद्र फडणवीस ने दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह में जिन लोगों को तोड़ा था, क्यों नहीं उसने स्टैंड लिया उसकी सरकार ने? पूछिए आप, आप जवाब दीजिए। अरे प्रधानमंत्री जी को कपिल शर्मा ने लिखा, उसके बाद उसका मकान तोड़ गया।
बृजमोहन जी जवाब दीजिए, देश में आज तक किसी क्रिमिनल केस में कभी ऐसा हुआ है कि Political पार्टी के प्रवक्ता लोग जवाब देते हो? बताइए, मराठी मानुस का मुद्दा किसने बनाया? शिवसेना ने या भाजपा ने?
मैं पूछ रहा हूं देवेंद्र फडणवीस से पूछिए आप।
kangana ranaut एक आम नागरिक है in the eyes of constitution, और आप सरकार है, सरकार होकर इस ढंग के
मैं कंगना जी, मैं अंजना जी से पूछता हूं, अंजना जी ने उनकी क्लिपिंग
समझ नहीं आएगा क्या
अपशब्द
दिखाई है,
बोल रहे हो।
बयान देने लगते हैं।
उनको बताना, उन, उनको पूछना चाहिए देवेंद्र फडणवीस से कि आखिर वो उस समय सो रहे थे क्या?
ये बताइए, जवाब दीजिए ना
उस समय प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं थे क्या वो?
जनाब। सारी कार्रवाइयां हुई, हमारे समय में हुई, नियमानुसार हुई।
उस समय ये लोग क्या प्रदेश के नागरिक नहीं थे क्या?
मुझे यह जवाब दीजिए, एक बार किसी पार्टी के मुखपत्र ने बोला, उखाड़ दिया, उसके बाद Political पार्टी के स्पोक्स पर्सन जवाब देते हैं।
अरे क्या सुधांशु जी, आप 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 इतने समझदार आदमी होके इतना कानून जानते हो और आप ऐसी बात कर रहे हैं।
मुझे इसका जवाब चाहिए।
कुछ नहीं, ये आप आपकी इस बात को देश मानने को तैयार नहीं है।
सुशांत सिंह राजपूत की एफ I R दर्ज नहीं होती है और शिवसेना के प्रवक्ता आके बोलना शुरू कर देते हैं ये फाइंडिंग है, वो फाइंडिंग है। ये गजब का आप लोगों का इंटेंशन है।